हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात कर लेते हैं central bank of india की। क्विकली analysis देख लेते हैं, चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो सेंट्रल बैंक में आप देख रहे होंगे कि स्टॉक में तेज़ी देखने को मिल रही है और कंसिस्टेंटली ये तेज़ी अभी बनी हुई है। अभी भी स्टॉक बहुत बुलिश चल रहा है और अगर आप इस लेवल से चेक करें स्टॉक के जो न, अभी तक रिटर्न्स आ गए हैं तो फिफ्टी परसेंट के ऑलमोस्ट रिटर्न्स स्टॉक निकाल चुका है फोर्टीन डेज में, तो बहुत तेज़ है। बाकी आप देखें स्टॉक के रिसेंटली नतीजे रहे थे और नतीजों की वजह से अच्छे आने की वजह से स्टॉक में ये तेज़ी देखने को मिल रही है। अदरवाइज उसके पहले आप देखें तो ये पूरा जोन देखेंगे यहाँ से तो ये साइडवेज था, यहाँ इस जोन में कोई खास मोमेंटम हुआ ही नहीं था, ना कोई डेवलपमेंट आई कि अच्छा खासा ऊपर चला गया हो। वो तो नतीजे ही होते हैं जब स्टॉक को एक तेज़ी देखने को मिलती है, वो यहाँ पे अपन को देखने को मिल रही है। तो एक नज़र पहले रिजल्ट पर डाल लेते हैं, आपको थोड़ा ईजी समझ में आएगा। यहाँ पे देखें तो रेवेन्यू इस बार seven eight four two C R का रहा है। लास्ट ईयर यही अपना six seven four six C R का था दिसंबर के क्वार्टर में, तो इजाफा काफ़ी हुआ है, ऑलमोस्ट थाउजेंड सी आर से ज़्यादा बढ़ा है रेवेन्यू। इंटरेस्ट देखें इस बार तो फोर सिक्स सेवन टू रहा है, लास्ट ईयर ये three triple four C R था, तो यहाँ भी इंटरेस्ट बढ़ा है। एक्सपेंसेस इस बार कम हुए हैं, three three seven seven C R रहे हैं, लास्ट ईयर ये three four zero one C R के थे, तो एक्सपेंसेस में गिरावट हुई है, इसीलिए फाइनेंसिंग प्रॉफिट आप देखें अभी भी नेगेटिव में है, नो डाउट पॉजिटिव में आ नहीं पाया है। Last year minus ninety nine था, इस बार ये माइनस टू जीरो सेवन तो और ज़्यादा गिर गया। अदर इनकम की बात करें तो one three two nine C R रही और लास्ट ईयर ये nine one nine C R थी, तो अदर इनकम और फाइनेंसिंग प्रॉफिट में यहाँ थोड़ा कहीं ना कहीं एक बराबरी हो गई। फिर आता है प्रॉफिट बिफोर टैक्स, तो one one two two C R का रहा है और लास्ट ईयर ये एट ट्वेंटी सी आर का था। नेट प्रॉफिट इस बार seven thirty eight C R का निकल के आया और लास्ट ईयर ये four seventy six C R का था। अब ये सारी चीज़ें तो ठीक है, यहाँ पे नज़र डालिए नेट एनपीए, तो नेट एनपीए में आप देखें कंसिस्टेंटली गिरावट होती हुई नजर आ रही है। इसी वजह से आप देखें कि स्टॉक आप तेज़ी से पकड़ रहे हैं, क्योंकि non performing non performing asset जितने भी रहते हैं वो कोविड के पीरियड्स में बहुत ज़्यादा हाइक पे थे। यहाँ पे आप देखें पाँच परसेंट के ऊपर थे एनपीएस, पाँच परसेंट, चार परसेंट, इसीलिए कहीं ना कहीं बैंक का जो प्रॉफिट था वो कहीं ना कहीं गिरता जा रहा था। नेट प्रॉफिट उस टाइम का देखिए जब एनपीए पाँच परसेंट हो गए थे तो नेट प्रॉफिट जो निकल के आया था माइनस फोर्टीन फोर्टी टू था। और आज की डेट में आप देख लीजिए जब एनपीए गिर के एक परसेंट के अराउंड पहुंच गए तो प्रॉफिट आप देखें seven thirty eight C R का हो गया। इसीलिए एनपीए ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, उन्हीं से सारी चीज़ें समझ आ जाती हैं। यहाँ पे आप देखें अब क्या मोमेंटम रहेगा वो समझते हैं। तो स्टॉक में आज अपन को जो सेलिंग देखने को मिली है seventy six point seven five पे सेलिंग देखने को मिल गई। क्यों मिली है? क्योंकि यहाँ पे 75 का जो साइकोलॉजिकल लेवल है वो सस्टेन नहीं कर पाया स्टॉक, ऊपर गया ज़रूर पर रिवर्सल आ गया, क्योंकि साइकोलॉजिकल लेवल है ऑब्वियसली 75 पे सेलर्स एक्टिव होते हैं, इसीलिए यहाँ से गिरावट होना शुरू हुई। गिरावट के साथ साथ स्टॉक ने जो क्लोजिंग दिखाई 73.95 सीआर के अराउंड, सॉरी 73.95 रुपीज़ के आसपास यहाँ पे क्लोजिंग हो गई। बायर्स जो अपन को देखने को मिले वो जस्ट ट्रेंड लाइन के ऊपर से बुलिश हुआ। अब ट्रेंड लाइन आप देखें तो यहाँ पे इधर से बनना शुरू हुई है ट्रेंड लाइन, ऊपर ये पूरा रेजिस्टेंस का काम कर रही है ऊपर की ट्रेंड लाइन और नीचे वाली एज अ सपोर्ट। और यहाँ से जो ट्रेंड लाइन बनी है तो एक्यूमुलेशन हो रहा है बट ऊपर नहीं बढ़ रहा था। तो फाइनली अब अप मूव आया है इतने दिनों बाद, तो सेंट्रल बैंक अभी चलेगा, थोड़ा और चलेगा, नो डाउट इन डेट। तो आने वाले दिनों में टारगेट क्या रहेंगे वो देखते हैं। तो कल अगर स्टॉक 75 का लेवल सस्टेन कर लेता है तो स्टॉक दम रखता है 80 तक जाने की। तो बाय टुमारो अगर यहाँ से अप मूव लगता है तो स्टॉक को 80 तक पहुँचने में 7% की बढ़त चाहिए और इतना है पॉसिबल नो डाउट, क्योंकि स्टॉक में तेज़ी देखने को मिल रही है। और इसके बाद जो नेक्स्ट टारगेट होगा 80 के बाद वो अपना रहेगा 85। पाँच पाँच पॉइंट की बढ़त बनाइए, सफिशियंट है। अगर अच्छा चलेगा तो इतना रहेगा, अदरवाइज इतना नहीं चलता है तो बीच में आप एक टारगेट सेट कर लीजिए। इनके बीच में आप ले लीजिए जैसे 82 का टारगेट ले लीजिए, यहाँ पे भी अगर आप देखें तो 76 के आसपास का एक टारगेट ले लीजिए। अब आपको ईजी रहेगा, साइकोलॉजी भी आपकी डेवलप रहेगी क्योंकि छोटे टारगेट अचीव हो जाते हैं तो आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस शिफ्ट करने में आसानी होती है और आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस आ जाता है कि भाई मैंने ऑलरेडी 5-6% रिटर्न आ गया है, अब अगर पुल बैक आ गया और ट्रिगर हो गया मेरा स्टॉप लॉस तो नो डाउट मेरे पास 6% रिटर्न्स आ गए। तो इसीलिए छोटे टारगेट हमेशा अच्छे रहते हैं। तो यहाँ पे अगर कल स्टॉक मूव करता है 3% तो 76 77 पहुंचेगा और अगर 6% 7% चलता है तो एट्टीज़ के आसपास पहुंच जाएगा। और यही स्टॉक अगर कल 11% चलता है तो 82। तो ये तो हुई ऊपर की दिशा की बात। बात करेंगे सपोर्ट कहाँ होंगे, तो बाय एनी मीन्स अगर पुल बैक बनता है, क्योंकि आज स्टॉक ने ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट दिया है और जब ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट होता है ऊपर की दिशा में तो कहीं ना कहीं आप देखें एक रिटेस्टिंग या पुल बैक नेसेसरी होता है, उसमें फ्रेश एंट्रीज आती हैं। तो अगर पुल बैक कल बनता है तो पहला अपना होगा सपोर्ट 72 पे somewhere here and the next target in the same line will be somewhere here at 70। 70 के बाद जो फिर फर्दर अपना टारगेट होगा वो होगा 68। तो छोटे छोटे टारगेट्स हैं जो भी अचीवेबल रहेंगे। अगर पुल बैक होगा तो छोटे टारगेट्स में इन्हीं में से कहीं ना कहीं सपोर्ट लेके स्टॉक बाउंस बैक करेगा। अगर यहाँ पे 69 का सपोर्ट ब्रेक होता है तो फिर समझ लीजिए स्टॉक रिटेस्टिंग के लिए ट्रेंड लाइन तक आएगा 67 तक। ये नहीं होता है तो ऊपर की ही दिशा पकड़ेगा। तो ये तो हुए सपोर्ट और ऊपर के हो गए अपने रेजिस्टेंस। तो होपफुली अब आपको क्लियर हो गया होगा central bank of india कैसे चलने वाला है, क्यों चलने वाला है और कितने ऊपर तक जाएगा। तो वीडियो यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.